हाई काई वेलकम बैक टो मैं चानल तो आज की टॉपिक में लेकर आया है एक मार्क इसको आप स्क्रबर भी यूज़ कर सकते हो यह आज नाइट रूटीन के लिए भी ले सकते हो आप इससे हैर रिमॉबल भी कर सकते हैं यह बहुत इजी तू मेक हैं यह वीड से बना हुआ है आप तो जेसे जानते हो गया आज कौल वीड जर्म बहुत जादा फेस प्रोड़क्स में यूज़ हो रहा है तो चले शुरू करते हैं देखते मैंने यह प्रोड़क्स कैसे बनाया है तो मैंने यह वीड फ्लावर लिया है गेहूं का आटा जो हर किसी के घर में होता है नॉर्मल गेहूं का आटा है जिसमें मैंने वान टी स्पून मतरब एक छोटी सी पिंच अफ हल्दी दाला है यहां पर मैंने एक च्छा दूद लिया यह अच्छा दूद मैंने सुबा ही थालिकाल के त्युक्ण में टूद इसको थोड़ासा इस तो आप इसके बाक्टिरीया इसको तरहा फोने के लिए मैंने इसके अरशप्रु पली करें में इसको अनुक्री टूद सेस्टिया से दूदति διαविडों स् ell १िसमें करिक यह यह नय प्र प्रोडाट ज़ंए अब लंज भी हो तो आप अच्छे से हाथ से भी इसको मिक्स कर सकते क्योंकि यह जो मिक्स करने का प्रोसेस ही थोड़ा टाइम कंसुमिंग है बट इस और वर्थ आपको यह प्रोड़क्त बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट करेगा अगर आप इसको फॉलो करोगे और यह आपके जो करके बताऊंगी और आपको खुदी पता चल जाएगा यहां मैंने कोई कर शट नहीं किया यह जो भी रियर शॉट्स है मैंने वह डाला है आपको पता चल जाएगा कि यह कितना अफेक्टिव है इसको मैं आपको इसको रात को यूज करना है तो आप एक पतली सी लेयर अप जाएगा तो इसको लेकर जाएगा अपने पूरे फेस पर अच्छे से मल लीजिए जब तक यह जो आटा है वह पूरा सूखने जाएगा आपके फेस की पूरी डर्ट लिकाल देगा और आपकी जो फाइन बाल से उसको भी जड़ से निकाल देगा यहां पर आप भी बहुत करना आपको यह इंस्टिंट रिजल्ट देगा बड़ अगर फॉर लॉंग लास्टिंग और जादा रिजल्ट के लिए आप इसको जी फॉलो करिये तो आपको बहुत यह चाह देखिए मेरा हाथ मेरा हाथ की गंदेगी थी वह दिख रही है यह देखो मेरा बिफोर और प्रोसेस है तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आयो तो प्लीज हिद दा लाइक पर तो सब्सक्राइब तो मैं चानल और शेयर दिस वीडियो आई होप बाब बाई ती यू नेक्स टाइम